Warm greetings to all of you हमने इससे पहले GSTR 2A की Super Excel Sheet जहां पर इन 2nd data match कर जा रहा था वो version 1.6, 1.67 तक भी हम लेके आया थे उसमें कुछ issues आ रहे थे उस issue को हमने पूरी तरह से resolve कर दिया है Now this is Super Super Excel Utility Sheet यह sheet अगर आपने पहले हमारी version खरीदी भी है तो हमने आपको एक mail भेजा था उस mail में download file करके एक button होगा उस download file को जब आप click करेंगे तो यह वाला version 2.1 download हो जाएगा automatically अगर by chance नहीं होता है तो आप हमें एक बार mail लिख दीजेगा वहां पर हम आपको अलग से भेज देंगे ठीक है और नए users और पुराने users दोनों इसको देख लेए बहुत असान है बहुत असान है मैंने कोई सिर्फ आपको सिर्फ copy paste करना है हमने पहले क्या कर रहे थे GSTi2a में ही copy paste करवा रहे थे यहीं पर green हो रहा था अब हम ऐसा नहीं कर रहे हैं अब हम लोग कह रहे हैं कि GSTi2a का data आप यहाँ copy paste किजिए यहाँ और कुछ लोग कहता है कि सर प्रोटेक्टेट शीट है पासवर्ड भेज दो वह यह प्रोटेक्टेट है इसलिए यह काम कर रहा है जैसी यह प्रोटेक्ट हो जाएगा यह formula हट जाता इससे आप इस sheet के बाहर आपका पेस्ट हो रहा है तो यह column के बाहर अगर पेस्ट हो रहा है तो इसका मतलब कि वह paste होने नहीं देगा याद रखिएगा इसके बाहर paste नहीं होने देगा यह रहा है तो इसलिए जब भी आप paste करें serial number पे भी paste नहीं करना यहां से GSTN यही data उठाना आपको और यहां paste कर देना बस और कुछ नहीं करना उसी तरह से account books का भी data उठाना यहां से लेकर यहां तक आपको paste करना और कुछ नहीं करना ठीक है और हमने एक काम किया है यह जितने में पै 3 में है अब हम यहां पर 3 में आते हैं यहां पर यह दिखिए राउंड ओफ करके दिखला रहा 1688 00 तो अब आपको पैसे के कारण पुरानी वाले sheet 0.01 पैसे के कारण भी unmatched दिखला देता था अब वो problem solve हो गई है इससे दूसरी problem एक थी कि जब आप accounts का data डालते थे तो कुछ accounts के data में यह कर देता है यहां पर space होता था और जैसे space यहां पर आ जाएगा तो वो data unmatched दिखला देता अब यहां पर space आप कितना भी यहां पर है कोई फ़र्ग नहीं पड़ता data match ही दिखलाएगा देखिए पहले भी match था अब भी match है तो वो problem भी अब खतम होगी एक और problem थ मैंने कहा था GSTR 2A में वही data आप copy paste किजिएगा जिसके आगे total लिखा हुआ है कि इन कुछ लोग GSTR 2A का data download करते थे और वहां total नहीं लिखा होता था तो कुछी software के through download करते थे तो एक एक करके total डालना 1500 invoice है 4000 invoice है तो बहुत मुश्किल हुआ करता था तो हमने वो problem भी आप solve कर दी जब यहां पर आप simply copy paste कर दीजिए copy paste कर दीजिए माल लिजिए यहां पर total का data आपका नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना account books में यह total यहां से हटा दीजिए यह भी हटा दीजिए तो dash और total हटा दीजिए अपने आप यह data इसके साथ match करेगा है यह अभी green इसलिए हट गया क्योंकि यहां पर gstr2a के data में total था तो मैं यहां पर dash और यहां total लिखना है हो गया तो कितना fast काम कर रहा है second half millisecond पर यह sheet काम कर रहा है यह अगर यहां से यहां से कोई data नहीं अटेगा यह पूरा sheet हमने protect कर दिया जहां भी data match हो रहा है पूरा sheet protect कर दिया इसलिए protect कर दिया क्योंकि कुछ लोग कहा सर जो sheet हमने download कि उसमें एक data तो काम किया फिर दूसरे company का हम लोग कर रहा है तो वो data काम नहीं कर रहा है वो इसलिए क्योंकि यह sheet पूरी तर से protected नहीं थी formula change हो जा रहा था अब हमने यह क्या यह पूरी sheet हमने protect कर दिया formula change ही नहीं होगा तो हर बार match करेगा ही करेगा अब आ से देखिए यह काम ही नहीं करेगा ठीक है तो इस तरह से यह काम कर रहा है एक चीज़ और बता देता हूं आपको control-z कर लिया अब हो गया अब इसको sort कैसे करना है data को sort कैसे करना है आप क्या किजिए simply यहाँ पर click किजिए filter by color और green कर लेंगे तो जो data match कर गया वो नजर आएगा आपको अब आप इसमें जो data match कर गया वो नजर आ रहा है इसमें से कुछ tax का data match नहीं किया जो white है तो इसको आप देख लिजे क्यों नहीं match किया तो यह data कहा होगा आप यह वाला copy कर लिजे invoice number में यह paste कर लिजे और यह आ गया तो आपको पता यह 2683 यहां पर 2683 और account books में यह data आ रहा है 1031 इसलिए यह match नहीं कर रहा है तो अगर आप accounts books में जो serial number 27 में है जहां आपने paste किया है 27 यह data match करेगा को यहीं से है यह रहा तो मैं अगर 1031 को 2683 था मैं इसको ठीक कर देता हूं तो cght 2683 हो गया यह भी मैं 2683 कर देता हूं तो यह data match कर जाएगा ठीक है तो फिलाल मैं आपको sorting सिखला रहा हूं बस तो यह data तो सबसे पहले आप green color select कर लिजे उसमें जो tax का data green color से तो इतना तो पता लग गया कि यह invoice अगली party ने डाला हुआ है अब उसमें tax का angle हो देख लिजेगा यहां और एक आ गया बस इसके बाद यह तो minor mistake है कम से कम invoice तो है इसके बाद इसको all select कर लिजे और कौन सा data select कीजिए filter by no fail अब यह इतने सारे data है जो आपके account books में तो नजर आ रहे हैं लेकिन gstr2a में नहीं है तो यह आपको जैसे यह party जो है इन्होंने एक भी gstr1 नहीं file किया लग तो ऐसा ही रहा है इसके बाद सिर्फ यह education purpose के लिए याद रखियेगा यह वीडियो gstr2a की कहानी देखते हैं एक बाद अब gstr2a में सिर्फ आप white निकाल लिए white data यानि कि gstr2a में तो है इसमें आपने लोग ने किया किया होगा कि इनसे purchase कि अपना gstr2a नंबर दे दिया होगा और यह सारे data आपके account books में नहीं है यह ज़्यादा dangerous है क्योंकि आपने खर्चे किये और अपने account books में लिखे नहीं तो यह ज़्यादा dangerous है तो आप इन सब को match किजिए हर हालत में नहीं तो notice आने का इंतिजार कीजिए ठीक है तो अब यह perfect sheet है आप अब धडले से with full confidence कोई गलती नहीं करेगी अब यह sheet आपने अगर खरीदी है तो आप उसको अलग-अलग company के लिए copy paste करके आप use कर सकते हैं लेकिन अपने दोस्तों को नदे और हमारी website से खरीदे क्योंकि अगर आप मेंसे कुछ सवाल पूछते हैं तो उसका जवाब मैं उनी को देता हूँ जिनोंने खरीदा है ठीक है और सारे offer अब तो खदम हो गए तो अब इस sheet इतनी ज़्यादा strong हो गई है कि इसका price बढ़ाया जा सकता है लेकिन हम लोग अब भी बढ़ा नहीं रहे हो सकता 15 दिन बाद 20 दिन बाद इसका price बढ़ा दे हम लोग लेकिन उससे पहले आप खरीदे थेंक यू